JAIBHIM जय भारत। हमारे जो गेस्ट हैं वो भन्ते करुणाकर, जो 50 साल से भिक्खु हैं और किसी परिचय के मोहताज नहीं है। पूरा देश और पूरा दुनिया उनको, अ, जानती है। तो बात करेंगे भदंत, अ, करुणाकर जी से। भंत-, भंते जी, मैं आजकल जो देख रहा हूँ हमारे भारत के अंदर खास तौर से एक संविधान यात्रा या संविधान बचाओ रैली या धम्म दीक्षा, अ, नाम लेना किसी का ठीक नहीं है, बहुत एक ट्रेंड सा चल पड़ा है। लेकिन जब हम प्रैक्टिकल सच्चाई में देखते हैं तो यहाँ भिक्खु बुद्धिस्ट लोग कम नजर आते हैं और संविधान की बात, संविधान भी जो इम्प्लीमेंटेशन होता हुआ नहीं दिखता है। तो आप इसको किस रूप में देखते हैं?
BAHUJAN DASTAK के स्टूडियो को अपनी तरफ से मंगल कामनाएं देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। मैं करीब 50 वर्षों से AMBEDKAR मिशन का, तथागत बुद्ध के संदेश का काम कर रहा हूं। सारे भारतवर्ष के कोने-कोने में जाने का मौका मिला, बुद्ध गया आंदोलन चलाया, तमाम सामाजिक आंदोलन चलाए, ललई सिंह यादव के साथ काम किया, मान्यवर KANSHIRAM जी के साथ काम किया, रामस्वरूप वर्मा जी के साथ काम किया। एक अच्छा मुझे समय मिला। लेकिन आज मैं देख रहा हूं कोई संविधान बचाओ यात्रा कर रहा है, कोई दीक्षा समारोह यात्रा कर रहा है, कोई श्रामणेर दीक्षा का कार्यक्रम कर रहा है, कोई धम्म यात्रा का कार्यक्रम कर रहा है। मैं देख रहा हूं एक लंबे समय से, लेकिन मुझे कुछ काम दिखाई नहीं दे रहा है। अधिकतर जो बौद्ध भिक्षु हैं वो संविधान बचाओ और देश बचाओ की यात्रा कर रहे हैं, बल्कि मैं ऐसा जान रहा हूं कि वे अपने आप को बचाओ, अपने घर को बचाओ, पैसा बचाओ, इस बारे में ज्यादा चिंतित हैं। जो ऐसा काम कर रहे हैं उनका कोई सामाजिक ट्रस्ट नहीं है, कोई धार्मिक ट्रस्ट नहीं है। समाज पैसा देगा, समाज रुकने के लिए देगा, समाज खो-, उनको यात्रा के लिए पेट्रोल देगा, समाज उनको मकान देगा, समाज उनको खाना देगा। लेकिन तो मेरा समाज के लोगों से कहना है, मैं जान रहा हूं, मैं देख रहा हूं, भिक्षु की अपनी कोई संपत्ति नहीं होती है। बुद्ध विहार भिक्षु का नहीं होता है। बुद्ध विहार तो रुकता है, बुद्ध विहार में रहते हैं भिक्षु और चले जाते हैं। जैसे आसाराम बापू जमीनें दान कराते थे और उस ट्रस्ट की जमीन को अपने लड़के के नाम, अपनी पत्नी के नाम, अपनी लड़की के नाम कराते थे, वैसे ही एक चलन चल गया है, तुम देखना उसमें घुसकर बौद्ध भिक्षु काम कर रहे हैं, लेकिन पत्नी भी साथ में जा रही है, परिवार भी साथ में जा रहा है, बच्चे भी साथ में जा रहे हैं। ये कैसे होगा? अम्बेडकरवादी समाज बहुत इमोशनल है। अम्बेडकरवादियों से मेरा कहने का मतलब ये है, जिस समाज से जो बौद्ध भिक्षु निकले हैं वो हम इस बात को जातिवाद नहीं मानते, लेकिन वो अपने समाज को एक को भी श्रामणेर नहीं बनाएंगे, एक को भी बौद्ध भिक्षु नहीं बनाएंगे, एक को भी बौद्ध नहीं बनाएंगे, एक को भी संविधान नहीं पढ़ाएंगे, एक को भी AMBEDKar नहीं समझाएंगे। वो केवल इन अम्बेडकरवादियों में आकर और अम्बेडकरवादी भाग भाग कर उनको सहयोग करेंगे। कोई भी व्यक्ति चीवर पहनकर आ जाए वो समझता है कि भगवान बुद्ध आ गए। कोई भी व्यक्ति आ जाए उसको समझते हैं ये हमारा कल्याण करेगा। अरे अम्बेडकरवादियों, तुम्हारा कल्याण जो लोग बैकवर्ड से बौद्ध भिक्षु बने, ओबीसी से बने हैं, जो लोग एसटी से बने हैं, उनको पूछना कि बाबा साहब AMBEDKar को तुम्हारा समाज कितना मानता है। वो बुद्ध को तो मानते हैं, लेकिन डॉक्टर AMBEDKar का फोटो लगाना भी अपने घरों में पसंद नहीं करते। मैं कहना चाहूंगा, मुझे कोई कोई डर नहीं है। शाक्य समुदाय के लोग, कुशवाहा समाज के लोग, वो बुद्ध को तो मानते हैं, लेकिन डॉक्टर AMBEDKar को नहीं मानते। AMBEDKar वादियों से चंदा करते हैं, लेकिन AMBEDKar का फोटो वहां नहीं रखते हैं। जो कुशवाहा समाज से भिक्षु बने हैं, जो कुशवाहा मौर्य समाज से बने हैं, शाक्य समाज से बने हैं, उन बौद्ध भिक्षुओं का कर्तव्य है कि वो अपने समाज को समझाएं और वहां पर बाबा साहब का फोटो रखकर उनको नमन करें। लेकिन ऐसा होता नहीं है। बौद्ध भिक्षु जब AMBEDKar वादियों में जाता है तो बड़े ऊंचे स्वर से कहता है, JAIBHIM, बाबा साहब AMBEDKar अमर रहे। लेकिन उनके घरों में, जाति के घर में, उनके समाज के यहाँ पर देखते हैं तो बाबा साहब वहां पर नदारद, बाबा साहब का फोटो वहां मिलता नहीं है, बाबा साहब की विचारधारा वहां मिलती नहीं है। मेरा कहने का मतलब यह है, जो ओबीसी के बौद्ध भिक्षु जो काम कर रहे हैं या एसटी के भिक्षु, मैं चाहूंगा इस जागे हुए समाज में उनको जाने की कोई जरूरत नहीं है। वो वहां पर जाएं, AMBEDKar वहां समझाएं। AMBEDKar के पूरा जाटव समाज, पूरा अम्बेडकरवादी समाज, महाराष्ट्र में महार समाज और उत्तर प्रदेश में चमार, जाटव, दोहरे और कुरील, अहरवार, शंखवार, ये सब लोग जागे हुए हैं। उन्हीं के बीच में दीक्षा होती है, उन्हीं को बौद्ध बनाया जाता है जो पहले से ही बौद्ध हैं, पहले से ही AMBEDkar को मानते हैं और इमोशनल उनका एक्सप्लॉइटेशन करके उनका धन लेकर, उनका पैसा लेकर अपने घर लौट आते हैं। मेरा कहने का मतलब यह है, उन बौद्ध भिक्षुओं को खाना तो दो, उनका सम्मान तो करो, गले में माला तो डालो, लेकिन एक पाई भी उनको दो मत, नहीं तो वो बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीदेंगे, बड़े बड़े महल बनाएंगे, बड़ी बड़ी कोठियां शहरों में खरीदेंगे, बैंक अकाउंट को भरेंगे, बुद्ध विहार अपने लिए बनाएंगे, स्कूल अपने भाइयों के लिए बनाएंगे। तो मैं कहता हूं, समाज के AMBEDKar वादियों की गाड़ी कमाई समाज के बीच में नहीं जाना चाहिए। मेरा आप लोगों से निवेदन है, मैं बहुत दिन से शोषण देख रहा हूं, बहुत दिन से अत्याचार देख रहा हूं, बहुत दिन से अन्याय देख रहा हूं, आपको ठगते हुए देख रहा हूं, आपको लुटते हुए देख रहा हूं। जो bhantekarunakar ने पचास वर्ष में पूरे उत्तर प्रदेश में काम किया, गृहस्थी लोग बौद्ध भिक्षु बनकर चीवर पहनकर आपके बीच में आते हैं और आपको ठग कर चले जाते हैं, मीठी मीठी बात करते हैं। थोड़ा बहुत उन्होंने AMBEDkar को पढ़ा है, बुद्ध को पढ़ा है, बड़े बड़े कैडल लगाते हैं, बड़ी बड़ी सामने दीक्षाएं देते हैं। मैं कहता हूं, आज आपको समाज को बदलना है तो आपको आंदोलन करना पड़ेगा, सड़क पर आना पड़ेगा, जंतर मंतर पर आना पड़ेगा, पार्लियामेंट के सामने आना पड़ेगा, आपको मरना पड़ेगा। आपको बताएं, दो अप्रैल दो हज़ार अठारह को हमारे बारह बच्चे शहीद हो गए। उन्होंने सच्चे मायने में संविधान बचाया, संविधान के आर्टिकल को बचाया, लेकिन ये लोग एक भी नहीं मरा, एक भी इसमें बैकवर्ड का नहीं मरा।
एक भी केवल जाट और चमारों को छोड़कर उसमें कोई नहीं मरा। मुझे कहने में कोई लज्जा नहीं आती, सारे के सारे मरे तो जाट अब चमार मिले, एक भी उसमें धोबी नहीं मरा, एक भी धानुक नहीं मरा, एक भी कहार नहीं मरा, एक भी लोहार नहीं मिला, एक भी शाक्य नहीं मरा, एक भी मौर्य नहीं मरा, एक भी कुशवाहा नहीं मरा। तुम क्या संविधान की रक्षा करोगे? आपको जमीन पर संघर्ष करना पड़ेगा, आपको जमीन पर आना पड़ेगा, आपको आंदोलन करना पड़ेगा। अठारह जब बारह बच्चे मरे तो भारत सरकार ने अपने बनाए हुए ही कानून को वापस लिया। मैं कहना चाहूंगा ये संविधान बचेगा, संविधान को ये टच भी नहीं कर सकते। संविधान को जिस दिन टच करेंगे करोड़ों अम्बेडकरवादी इस आंदोलन के लिए कूद पड़ेंगे। आज हमारा समाज इतना जागरूक हो गया है कि उसे कोई भी टच से मस नहीं कर सकता। मैं कहना चाहूंगा कुछ CONGRESS ने फंडिंग करके चलाया है, कुछ जो है BJP चला रही है। BJP लाखों रुपया दे रही है कि इनको सामने बनाओ और फिर वो समाज के बीच में घूमते हैं। मैं कहना चाहता हूं ऐसे शातिर लोगों से, ऐसे लोगों से जो समाज को गुमराह कर रहे हैं, आप जानते भी हैं कि लोग उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। मैं लोगों से, अम्बेडकरवादियों से कहना चाहूंगा, आपसे निवेदन है पूरे देश के लोगों से, आप संविधान आप खरीद कर अपनी संस्था के माध्यम से उनको देने का प्रयास करो। बाबा साहब का वॉल्यूम नौ सौ साठ रुपए का आ रहा है, आप AMBEDKar फाउंडेशन आए और वहां से नौ सौ साठ रुपए का पूरा का पूरा वॉल्यूम लें। जो अधिकारी हैं, जो समाज के लोग हैं, आप सावधान रहें। तो मेरा निवेदन है कि आप एक भी ऐसे व्यक्ति को दान ना दें। आज अपने बच्चों को किसी भी संस्थान में नहीं भेजना है, भेजना है तो केवल सारनाथ में भेजो, वहां बच्चे एडमिशन लेते हैं। ऐसी जगह मत भेजो जहां बच्चों को खाना भी न मिले, शिक्षा भी न मिले और वहां पर किसी भी तरह की सुविधा न हो। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अम्बेडकरवादियों से पुनः BAHUJAN DASTAK के माध्यम से ये आग्रह अनुरोध करूंगा भन्ते करुणाकर कि ऐसे लोगों को सपोर्ट ना करें, ऐसे लोगों को पैसे ना दें। तो उनसे कहो कि आप जो पिछड़ा वर्ग है, जो ओबीसी है, जो सबसे ज्यादा ब्राह्मणवाद का पोषक है, उनके बीच में जाओ, सुनारों के बीच में जाओ, कहारों के बीच में जाओ, लोहारों के बीच में जाओ, यादवों के बीच में जाओ, मौर्यों के बीच में जाओ, कुशवाहों के बीच में जाओ, शाक्यों के बीच में जाओ, इनको जगाओ। लेकिन आप लोग इस बारे में सोचें, समझें। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप लोग मेरी बात को मानो, जो आपको अच्छी लगे उस बात को मान लेना, जो खराब लगे उस बात को मत मानना। JAIBHIM, नमो बुद्धाय, जय भारत।
हमारे चैनल लाइक, SUBSCRIBE मत भूलिएगा।
BAHUJAN DASTAK को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप BAHUJAN समाज में बाबा साहेब AMBEDKar और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं।
खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छः नौ पाँच सात छः आठ छः पाँच एक, IFSC code S B I N शून्य शून्य छः शून्य तीन तीन छः, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
JAIBHIM, JAIBHIM.
मैं गौतम रत्ना आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 9810085714 और 8510005714। हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं W W dot film service India dot com और हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।